My dear student, I am Narendra Kumar Sharma. I am starting remaining part of chapter 3. The name of chapter is Synthetic Fiber and Plastic. In video number 3, the topic is plastic as a material of choice. Plastic as a material of choice. इसका मतलब होता है कि जो प्लास्टिक मटेरियल है वो हमारा छांट वाला पदार्थ है, अर्थात हमारे पसंद का होता है। प्लास्टिक आज इतना छा चुका है कि जानते हुए भी कि प्लास्टिक से पॉल्यूशन होता है बच्चों, तब भी हम प्लास्टिक का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा लाभ हैं, बहुत ज़्यादा फायदे हैं। जैसे लाइट वेट, बहुत हल्का होता है। मैं यदि मेटल चीज़ लें आप, लोहे की चीज़, कॉपर की चीज़ें लें, तो वो भारी होंगी मुकाबले प्लास्टिक के। तो प्लास्टिक जो है वो वेट से बहुत लाइट होता है, हल्का होता है, समझे। फिर लोअर प्राइस, इसकी कीमत भी कम होती है। मेटलिक चीज़ महंगी आती है, कॉस्टली होती हैं, जबकि प्लास्टिक जो चीज़ें हैं वो कॉस्टली नहीं होती, चीपर होती हैं। फिर गुड स्ट्रेंथ, अच्छी शक्ति भी होती है, ये भी नहीं है कि जल्दी टूट जाए या ख़राब हो जाए। देखिए होता क्या है, जैसे पॉलीथीन है, पॉलीथीन में हम काफ़ी सामान लेकर आते हैं घर, तो स्ट्रेंथ काफ़ी होती है। फिर इजी हैंडलिंग, इनको यूज़ करना आसान होता है, समझे नहीं। फिर अगला क्या है, प्लास्टिक इज नॉन रिएक्टिव। इसका क्या सेंस है, प्लास्टिक इज नॉन रिएक्टिव? इसका सेंस ये है कि प्लास्टिक जो है उसमें जनरली वो प्लास्टिक जो है वो एयर से, वाटर से, एसिड से, बेसिस से जनरली रिएक्ट नहीं करता, नॉन रिएक्टिव होता है बच्चों। तो इसका सेंस ये हुआ कि नॉन रिएक्टिव है, इसलिए इसमें हम अपने फूड स्टफ या केमिकल सब्सटेंस रख सकते हैं, ठीक है। तो नॉन रिएक्टिव होता है बच्चों। फिर ड्यूरेबल, प्लास्टिक काफ़ी ड्यूरेबल होता है, काफ़ी चलता है, काफ़ी लंबे समय तक इनका यूज होता है। जैसे जैसे आप देखते हैं कि रस्टिंग तो होता ही नहीं प्लास्टिक में, इसीलिए आप देख रहे हैं कि लोहे के पाइप की जगह आज प्लास्टिक के पाइप का चलन ज़्यादा है, ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, ड्यूरेबल होते हैं, इनमें रस्टिंग नहीं होता प्लास्टिक में। जबकि जो मेटलिक चीज़ है वो कैरोड होती है, ख़राब हो जाती है, रस्टिंग प्रोसेस हो जाती है जैसे आयरन में।
नेक्स्ट है पुअर कंडक्टर, मींस इलेक्ट्रिसिटी के भी पुअर कंडक्टर होते हैं प्लास्टिक, और हीट के भी पुअर कंडक्टर होते हैं। तो देखिए इलेक्ट्रिसिटी के बैड कंडक्टर होने का मतलब ये है कि इनमें जो आप जैसे तारों पर आप जो इलेक्ट्रिकल वायर होते हैं उन पर पीवीसी के रूप में प्लास्टिक का यूज़ करते हैं, और जो हैंडल वगैरह है bad conductor of the heat के कारण इनका हैंडल बनाने में यूज़ किया जाता है, तो आदि। अब यही नहीं, इतना यूज़ नहीं है, जो मेडिकल इंडस्ट्रीज़ है, है उसमें भी इसका उपयोग हो रहा है, यानी use in health care industries, health care industries में भी इनका इस्तेमाल हो रहा है। जैसे जो टेबलेट आती हैं वो प्लास्टिक में उनकी पैकेजिंग हो जाती है कई बार। कई बार जो है जो हमारे वुंड होते हैं, ऑपरेशन वगैरह जो होते हैं, उनके घाव को सिलने के लिए थ्रेड बनाए जाते हैं, धागे बनाए जाते हैं, यानी कि thread used for stitching wounds, अर्थात घाव को सीलने के लिए धागे के रूप में भी प्लास्टिक का यूज किया जा सकता है। और आप जानते हैं इंजेक्शन लगवाने के लिए सिरिंज का उपयोग होता है, तो सिरिंज भी प्लास्टिक की बनी होती है बच्चों। ग्लोव वो भी प्लास्टिक के बने होते हैं। ऐसे ही गिनवाए कितने सामान प्लास्टिक के बने होते हैं। इसीलिए आप आगे चलते हैं बच्चों, कुकिंग के रूप में, यानी किचन के रूप के रूप, यानी कि माइक्रोवेव ओवन जो फूड कुकिंग के रूप में यूज होता है बच्चों, इससे भोजन को पकाया जा सकता है, जो प्लास्टिक कंटेनर होता है, समझे नहीं। तो अब देखिए आगे है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन जो है हमारे यूटेंसिल में यूज किए जाते हैं ताकि फूड स्टिक ना हो, अर्थात भोजन उनसे ना चिपक सके। तो टेफ्लॉन जो है वो एक प्लास्टिक की फॉर्म है जो हमारे बर्तनों में जो कुकिंग वेयर्स होते हैं, कुकिंग यूटेंसिल होते हैं, उनमें टेफ्लॉन का यूज किया जाता है ताकि फूड जो है नॉन स्टिकी रहे। This is the end of my video. Next I will discuss again. Thank you.